अज़ीज़ तलबा आदाब। उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन ओपन यूनिवर्सिटी के इस लेक्चर सेशन में मैं डॉक्टर ABDUR RAHMAN आपका इस्तकबाल करता हूँ। आज हम WALI DAKNI की गज़ल गोई के बारे में पढ़ेंगे। पहले उनके बारे में कुछ जानेंगे, फिर आपके कोर्स में ये दो गज़लें हैं WALI DAKNI की, उन पर थोड़ा सा, थोड़ी सी बातचीत करेंगे, थोड़ा तबसरा करेंगे। क़ब्ल इससे कि मैं कुछ कहूँ, आपको बता दूँ, पहले ये पेपर नंबर 103 है, 103। तो इस पेपर में, ये पेपर आप जैसा कि जानते हैं, 30 नंबर आपके असाइनमेंट के होते हैं और 70 नंबर आपके इम्तिहान के लिए हैं, यानी 70 नंबर के लिए एक आपका, अ, पर्चा होगा जिसमें आपको, आपसे तहरीरी इम्तिहान लिया जाएगा। ये 70 नंबर ऐसे होंगे कि 16 इंटू थ्री, ये 48 नंबर के 3 तफसीली जवाबात आपको देने हैं, फिर 12 नंबर की एक तशरीह होगी, फिर 5 नंबर के 2 सवाल होंगे, यानी 10 नंबर। ठीक है, तो ये टोटल आपके 70 नंबर हो गए, ये है आपके सामने। और ये तो खैर हो गया। उसके बाद हम ज़रा WALI DAKNI के बारे में बातें करते हैं। WALI DAKNI का नाम है वली मोहम्मद। WALI DAKNI भी कहा जाता है, वली गुजराती भी कहा जाता है और वली औरंगाबादी भी कहा जाता है। कुछ लोगों का ख्याल है कि वली की पैदाइश गुजरात में हुई, हालांकि उनके अशार से और दूसरे जो, जो दस्तावेज़ हैं उन दस्तावेज़ात से ये मालूम होता है कि WALI DAKNI दक्कन में ही पैदा हुए। दक्कन में WALI DAKNI की पैदाइश सोलह सौ सड़सठ, सिक्सटीन सिक्सटी सेवन में हुई। वफ़ात 1707, कुछ लोग कहते हैं 1735, कुछ का ख्याल है कि 1740 में हुई। बहरहाल, लेकिन ज़्यादातर गुमान यही है कि 1707 में वली की वफ़ात हुई। वली इल्म के बड़े शौकीन थे और इल्म का हुसूल वो फ़र्ज़ जानते थे। वली गुजरात गए इल्म के हुसूल के लिए। उर्दू गज़ल गोई का जो दौर शुरू होता है, उस दौर में, उस दौर की इब्तिदा यूँ होती है कि 1700 ईस्वी में, ये 1700 ईस्वी है, 1700 ईस्वी में वली दिल्ली जाते हैं। दिल्ली में उनकी मुलाकात होती है सादुल्लाह गुलशन। हम, मैं यहाँ लिख देता हूँ, सैयद सादुल्लाह गुलशन। ये एक सूफ़ी थे और शायर भी थे। जब ये दिल्ली गए वली, तो उस वक्त दिल्ली में फ़ारसी शायरी का चर्चा था, फ़ारसी का दौर दौरा था, लोग फ़ारसी बोलते थे और फ़ारसी पढ़ते थे और फ़ारसी में शायरी शान समझते थे। एक वक्त था कि उर्दू को रेख्ता कहा जाता था या हिंदवी या हिंदी ज़बान, उस सबका मतलब यही होता था कि उर्दू ही है। रेख्ता इस वजह से कहा जाता था क्योंकि इस ज़बान को रेख्ता के माने होते गिरी पड़ी हुई, यानी ऐसी चीज़ जिसकी कोई वक़्त ना हो, जिसकी कोई कीमत ना हो, जो बहुत बेकार हो। तो इस तरह रेख्ता कहकर उर्दू का मज़ाका उड़ाते थे। तो लेकिन जब वली गए तो कहा कि वली ने जब अशार सुनाए रेख्ता में तो कहा अरे, लोगों को बड़ी हैरानी हुई, बड़ी हैरत हुई कि यार ऐसी शायरी और इस ज़बान में जिसे हम गिरी पड़ी ज़बान समझते हैं, इस ज़बान में ऐसी शायरी हो सकती है क्या? ऐसा अदब तख्लीक हो सकता है क्या? लोगों को बड़ी हैरत हुई। तो लेकिन वली दकन के, दकन का मिजाज और दिल्ली का मिजाज दो अलग अलग मिजाज था। तो वहाँ दकनी अल्फाज ज़्यादा थे। तो सैयद सादुल्लाह गुलशन ने कहा वली से कि ऐसा करिए आप कि इसमें कुछ फ़ारसी के जो आम अल्फाज हैं या आ, जो है आम तौर पर जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं फ़ारसी के, उनका इस्तेमाल कीजिए, उन इस्तिआरात का इस्तेमाल कीजिए जो यहाँ पर इस्तेमाल होते हैं, उन मुहावरात का इस्तेमाल कीजिए, उन तशबीहात का इस्तेमाल कीजिए। इस तरह अपनी शायरी को आप और बेहतर बना सकते हैं। अच्छा, इस ज़िम्न में मैं एक बात और बताऊं आपको कि बड़ी हैरानी वाली बात है कि ये सैयद सादुल्लाह गुलशन के मशवरे पर वली ने ये काम किया सत्रह सौ ईस्वी में जब वो आए थे। लेकिन उर्दू के सबसे बड़े नाक़िद जो माने जाते हैं इस अहद में, शम्सुर्रहमान फ़ारूक़ी ने अपनी किताब उर्दू का इब्तिदाई ज़माना में लिखा है कि ये सब बकवास की बात है, ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, ऐसा कोई वाक़या, ऐसा कोई इंसिडेंट रोनुमा ही नहीं हुआ, ये सब बनी बनाई बनाई हुई बातें हैं, मनगढ़ंत बातें हैं। सादुल्लाह गुलशन ने कभी नहीं कहा। लेकिन ये हुआ क्यों, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये फ़ारूक़ी साहब कहते हैं। ऐसा हुआ क्यों? ऐसा हुआ ये कि दिल्ली वाले ये समझते थे कि भाई शायर तो हम हैं, गज़ल भले हमारे यहाँ से शुरुआत ना हुई हो, लेकिन गज़ल हमने लोगों को सिखाया, कोई हमें सिखा कर चला जाए, वली जैसा शख्स हमें गज़ल सिखा कर चला जाए। तो वो कहते हैं कायम चांदपुरी और मीर तकी मीर ने एक एक कहानी गढ़ी, यूँ ही एक किस्सा गढ़ लिया, जिसमें ये कहा कि WALI DAKNI को सादुल्लाह गुलशन ने ये सारी बातें बताई, लिहाजा WALI DAKNI उर्दू के पहले गज़ल गो शायर माने गए। अच्छा, उर्दू के पहले ये किस्सा है, उर्दू के पहले गज़ल गो शायर को मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू का बाबा आदम कहा, ठीक है, और चौसर भी कहा गया इनको। अब ये चौसर के बारे में एक बात मैं आपको बताऊं, चौसर जो है is considered the first poet of English literature, जो 1340 के आसपास इसकी पैदाइश मानी जाती है, और sixteen hundred sixteen O O double O यानी 1600 में जिसकी वफ़ात मानी जाती है। तो ये पहला अंग्रेज़ी का, अंग्रेज़ी अदब का पहला शायर तस्लीम किया जाता है। अगर आप अंग्रेज़ी अदब का आपने मुताला किया है तो आप जानते होंगे कि अंग्रेज़ी में जो चौसर की जो हैसियत है, या चौसर की जो शायरी है, या चौसर की जो शायरी की ज़बान है, वो ज़बान अंग्रेज़ी ज़बान के मुकाबले में इतनी मुरस्सा नहीं है जितनी कि इब्तिदाई ज़माने में वली की ज़बान थी। तो इससे ये साबित होता है कि चौसर तो फ़र्स्ट पोइट हो सकता है, पहला शायर हो सकता है, पहला अंग्रेज़ी अदब का पहला शायर हो सकता है, लेकिन वली इस वजह से पहले शायर नहीं है क्योंकि उससे पहले, वली से पहले दक्कन में शायरी का ठीक ठाक या अदब का ठीक ठाक ज़ख़ीरा मौजूद था। ठीक है, बहरहाल ये रही बात। हमारे कोर्स में वली की दो गज़लें हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे। यही मकसद था, इस गज़ल की तशरीह ही मकसद है। तो आप मैं ये पहली गज़ल पढ़ देता हूँ, उधर कर दीजिए कैमरा। ये गज़ल है, मैं पहले इसका मतन पढ़ देता हूँ, उसके बाद इस गज़ल से मुतल्लिक़ हम बातें करेंगे, थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है, मैं पढ़ता हूँ मतला। दिल को लगती है दिलरुबा की अदा, जी में बसती है खुश अदा की अदा, गरचे सब खूब रू हैं खूब वले, कत्ल करती है मीर्ज़ा की अदा। हर्फ़ बेजा बजा है गर बोलूँ, दुश्मन होश है पिया की अदा। नक्श दीवार क्यों न हो आशिक, हैरत अफ़ज़ा है बेवफ़ा की अदा। गुल हुए गर्क आब शबनम में, देख उस साहिब हया की अदा। अश्क रंगी में गर्क है निस्दिन, जिसने देखी है तुझ हिना की अदा। ऐ वली दर्द सर की है दारू, मुझको उस संदली कबा की अदा।
तो ये जैसा कि आपको मालूम है कि ये उस ज़माने की शायरी है आ, जिस ज़माने में उर्दू गज़ल या उर्दू ज़बान अभी जो आज की मौजूदा शक्ल है, जो इस अहद में जो, जो ज़बान का जो ज़ायक़ा है या ज़बान जिस मकाम पर है, कोई भी चीज़ अपने इब्तदाई दौर में या इब्तदाई ज़माने में बिल्कुल ऐसी नहीं होती जो उसकी सूरत हाल 200 साल, 300 साल, 400 साल के बाद होती है। धीरे धीरे ज़बान का भी वही मरहला है और ज़बान का भी वही मामला है, जैसा कि वो धीरे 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 फ़रोग़ पाती है, तरक्की करती है और उसके अल्फाज बनते हैं। तो दिल को लगती है दिलरुबा की अदा, ये कू जो है ये कदीम उर्दू में को को कहा जाता था, ठीक है। तो आप ये कू को को समझें। दिल को लगती है दिलरुबा की अदा, लगना, दिल को लगना, कभी कभी हम सुनते हैं कि बात लग गई, बात लग गई है या बात लफ्ज़ की बहुत ज़्यादा लगती है, इसका मतलब उसकी बात तकलीफ़ देती है। लेकिन दिल को लगती है यानी दिल पर असर करती है। उसकी जो अदाएँ हैं, जो महबूब की अदाएँ हैं, दिलरुबा की जो अदाएँ हैं, वो दिल पर सीधे असर करती हैं। और जी में बसती है खुश अदा की अदा, उसकी अदाएँ बिल्कुल जी में उतर जाती हैं, दिल में उतर जाती हैं। उसकी जो खुश अदा यानी उसकी जो अच्छी अदाएँ हैं, ठीक, महबूब की जो अच्छी अदाएँ हैं, खूबसूरत अदाएँ हैं, वो जी में बस जाती हैं। और दूसरा शेर है कि गरचे सब खूब रूह हैं खूब वले, गरचे हालांकि सब खूब रूह हैं खूब, एक से एक बढ़कर खूबसूरत चेहरे वाले हैं। रूह के माने चेहरा के होते हैं, खूब के माने अच्छा होता है, ठीक है। सब खूब रूह हैं खूब वले, वले का मतलब लेकिन और लेकिन, ठीक है। हालांकि सब एक से बढ़कर एक खूबसूरत चेहरे वाले हैं, लेकिन कत्ल करती है मिर्ज़ा की अदा। अब ये मिर्ज़ा की अदा ये सेवनटीन सेंचुरी के आसपास जो शायरी हुआ करती थी, उस जो वो अहद था सेवनटीन सेंचुरी का या सत्रह सेंचुरी का, एटीन सेंचुरी से पहले का, ठीक है, सत्रहवीं सदी से पहले का जो अहद था, उसमें अमृत परस्ती आम थी और शायरी में भी आप उस चीज़ को देख सकते हैं। मिर्ज़ा उसी की जानिब इशारा है, कत्ल करती है मिर्ज़ा की अदा, यानी जो मिर्ज़ा है, जो अमृत परस्ती की जानिब जो इशारा है, उस अमृत की जानिब इशारा है कि उसकी अदाएँ जो है कत्ल करने वाली हैं। तीसरा शेर है कि हर्फ़ बेजा है, हर्फ़ बेजा बजा है कर बोलूँ, यानी बेजा जो नागवार हर्फ होता है, जो अच्छा नहीं होता है, ठीक नहीं होता है, बेजा नागवार, बजा है गर बोलूँ। अगर मैं कोई ऐसा हर्फ, कोई ऐसा लफ्ज़, कोई ऐसी बात बोलूँ जो ठीक नहीं है, नागवार है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर अगर मैं बोलूँ कि हर्फ बेजा बजा है गर बोलूँ, यानी अगर मैं नागवार कोई हर्फ बोलता हूँ, कहता हूँ, तो वो ठीक है।
उसमें कोई कबाहत नहीं है। क्यों? क्योंकि दुश्मन होश है पिया की अदा। जो महबूब है उसकी अदाएँ जो है वो दुश्मन होश, होश की दुश्मन, यानी उसको देखने के बाद होश ही नहीं रहता है। ठीक है, बिल्कुल सब कुछ भूल जाता है, सब कुछ ख़त्म हो जाता है। तो उसकी अदाएँ ऐसी हैं। नक्श दीवार क्यों ना हो आशिक, हैरत अफ़ज़ा है बेवफ़ा की अदा। नक्श दीवार, दीवारों पर जो नक्श बने होते हैं, जो तस्वीरें बनी होती हैं, उनकी जानिब इशारा है। अच्छा, एक जगह, एक आध जगह मैंने ये शेर यूँ भी पढ़ा है कि नक्श दीवार क्यों ना हो आशिक की जगह क्यों ना हुए आशिक, ये भी पढ़ा है मैंने शेर। तो अगर अगर हम इसे पहले जो यहाँ लिखा हुआ है उस एतबार से हम इसकी तशरीह देखेंगे, फिर उस एतबार से जो मैंने दूसरे दूसरी तरह जो पढ़ा है उसको भी हम देखेंगे। नक्श दीवार क्यों ना हो आशिक, यानी जो दीवारों पर नक्श बने हुए हैं वो तस्वीरें भी क्यों ना आशिक हो जाएं, क्यों ना आशिक हो जाएं, क्योंकि हैरत अफ़ज़ा है, हैरान कर देने वाली है उस बेवफ़ा की अदा। उस महबूब की ही तरफ इशारा है। उस बेवफ़ा की अदाएँ जो है हैरत अफ़ज़ा हैं, हैरानी में डालने वाली हैं। लिहाजा नक्श दीवार क्यों ना हो आशिक। दूसरा जो मैंने दूसरा मिसरा एक और है जो आमतौर पर लिखा पाया गया है, नक्श दीवार क्यों ना हुए आशिक, हो की जगह अगर हुए कर दिया जाए तो ये पूछता है कि शायर की ये दीवार पर जो नक्श हैं वो आशिक क्यों ना हो, हो गए। महबूब को देखकर, इस खूबसूरत मेरे महबूब को देखकर ये क्यों नहीं आशिक हो गए, क्योंकि ये इस उसकी अदाएँ इस कदर हैरान कर देने वाली हैं, तो मुझे तो इस बात पर हैरानी हो रही है कि ये आशिक क्यों नहीं हो गए। खैर बहरहाल, उसके बाद गुल हुए गर्क आब शबनम में, देख उस साहिब हया की अदा, यानी वो जो हया वाला महबूब है, ठीक है, उसकी अदाएँ देख कर गुल हुए गर्क आब शबनम में, यानी फूल गर्क हो गए, डूब गए। ठीक है, कहाँ डूब गए? आब शबनम। शबनम तो आप जानते हैं, वो उसको कहते हैं आब शबनम। शबनम के पानी में वो फूल शर्म के मारे डूब गए। क्यों? क्योंकि उस महबूब की जो हया है, जो मेरा महबूब है, वो इस कदर हयादार है और हया में इस कदर खूबसूरत हो जाता है, जब उसके चेहरे पर हया की लाली दिखाई देती है, आती है, तो इस कदर वो खूबसूरत हो जाता है कि उसकी खूबसूरती देखकर जो फूल हैं वो गुल हुए गर्क आब शबनम में, ठीक है, शबनम के पानी में गर्क हो गए, डूब गए। उसके बाद शेर अश्क रंगी में गर्क है निस दिन, जिन ने देखी है तुझ हिना की अदा। जिस किसी ने भी जी या फिर जिन लोगों ने भी तुझ हिना की अदा देखी है, यानी वो महबूब जो हिना हिना के माने मेहंदी के होते हैं और जब चढ़ जाए तो आप देखते हैं किस कदर उसमें रंगत आ, आती है, सुर्खी आती है, तो वो महबूब उसकी वो जो है उसका चेहरा, उसका सरापा बिल्कुल हिना की तरह है, ठीक है। अश्क रंगी में गर्क है निस दिन, अश्क रंगी में गर्क है निस दिन, निस के माने रात और दिन तो आप जानते हैं। अश्क रंगी, रंगीन आंसू। अब ये आंसू रंगीन क्या होते हैं, ये तो एक मामला है। रंगीन आंसू कहने का मतलब ये है कि रंगीन आंसू नहीं, आँखों से आंसू की जगह या अश्क की जगह खून बह रहे हैं। तो अश्क रंगी में गर्क है निस दिन, रात दिन, यानी आँखों से आंसू की जगह लहू बह रहा है। जब से मैंने उस हिन उस महबूब की अदाएँ देखी हैं जो महबूब हिना की तरह सुर्ख और रंगीन है। ऐ वली दर्द सर की है दारू। वली इसमें देखा आपने, शायर ने अपना तखल्लुस दिया हुआ है। तो तखल्लुस जिस शेर में इस्तेमाल होता है उस शेर को मक्ते का शेर कहते हैं। तो ये इस मक्ते के शेर में वली ने कहा है कि ऐ वली दर्द सर की है दारू, यानी अगर कोई परेशानी है, दर्द सर है, कोई दिक्कत है, तो उसका इलाज क्या है? उसका इलाज मेरे लिए उस संदली क़बा की अदा है। संदल एक लकड़ी होती है, खुशबूदार लकड़ी होती है, ठीक है, और क़बा एक पहनावा होता है, जुब्बा टाइप का होता है। तो उस उस पहनावा जो है, उस महबूब का जो पहनावा है और उसकी जो खुशबू है, ठीक है, उसके पहनावे से संदली जो खुशबू आती है, तो उस महबूब के की अदाएँ, उसका पहनावा, उसकी संदली खुशबू ही मेरे दर्द सर का इलाज है। ठीक है, ये पूरी गज़ल हो गई। अब हम दूसरी गज़ल के बारे में बात करेंगे। अब ये वली की गज़ल, जो दूसरी गज़ल आपके कोर्स का, आपके निसाब का हिस्सा है, ये आपको इंतख़ाब मंज़ूमात जो उत्तर प्रदेश उर्दू अकेडमी से छपी है, उसके दूसरे हिस्से में ये गज़ल मिल जाएगी। और यही गज़ल नहीं, हालांकि जो भी आपके कोर्स का हिस्सा है, गज़ल का जो भी हिस्सा है वो इंतख़ाब गज़लियात से ही है, तो उसमें आप ये पा लेंगे ये गज़ल। और उसमें वली का जो हिस्सा है उस पर ये चौथे नंबर की गज़ल है जो आपके निसाब का हिस्सा है। तो इसका मतलब है कि शग़ल बेहतर है इश्क़बाज़ी का। पहले मैं ये पूरी गज़ल पढ़ देता हूँ। इसमें कुल पाँच ही अशार हैं। आमतौर पर यह कहा जाता है एक गज़ल में कम से कम पाँच अशार होने चाहिए, हालांकि ऐसी कोई पाबंदी है नहीं। तीन अशार पर भी मुश्तमिल गज़लें देखी गई हैं और चालीस से भी ज़्यादा अशार पर मुश्तमिल गज़लें देखी गई हैं।
तो ये पाँच अशार की गज़ल है। शगल बेहतर है इश्क़बाज़ी का, क्या हकीकी व क्या मजाज़ी का। हर ज़बां पर है मिसल शाना मुदाम, ज़िक्र तुझ ज़ुल्फ़ की दराज़ी का। आज तेरी भवां ने मस्जिद में होश खोया है हर नमाजी का। गर नहीं राज़ इश्क़ सूँ आगाह, फ़ख्र बेजा है फ़ख्र राज़ी का। ए वली सर वक़्त देखूँगा, वक्त आया है सरफराज़ी का। मतला जो है शेर का, सॉरी गज़ल का, यानी गज़ल का पहला शेर, इसके दूसरे मिसरे में आप देखेंगे दो अल्फाज हैं, हकीकी व मजाजी। इश्क हकीकी और इश्क मजाजी जो हमारा गोश्त पोस्त का जो महबूब होता है, जिसे हम देख सकते हैं, छू सकते हैं, जिसके करीब रह सकते हैं। करीब रहने का मतलब ये है जिसको छू सकते हैं, जो आमतौर पर हमें अपनी इन नंगी आँखों से दिखाई देता है, उसे मजाजी महबूब कहते हैं। और एक वो जिसे हम जिससे हम लौ लगाते हैं, ठीक है, और जो हमें आ, जैसे जिसके बारे में कहा गया कि जग में आकर इधर उधर देखा, तू से आया नज़र जिधर देखा। या फिर एक शेर है अकबर इलाहाबादी का, बस जान गया मैं तेरी पहचान यही है, तू दिल में तो आता है समझ में नहीं आता। ये हकीकी शायरी की हकीकी अशार हैं, हकीकी शायरी की पहचान है। तो उसमें यह है कि इसमें हम उस महबूब का ज़िक्र करते हैं जो हमारे बगल में यूँ आम आदमी की तरह, आम दोस्त की तरह नहीं बैठता है, जो हम आंखें बंद करते हैं तो हमें दिखाई देता है, हमारे अंदर हमें महसूस होता है, यानी खुदा की जानिब इशारा है। तो हकीकी महबूब और मजाजी महबूब, इन दोनों का फ़र्क मेरे ख़्याल में वाज़ेह हो गया है, मुख्तसरन मैंने बताया है। तो शायर कहता है कि शग़ल बेहतर है इश्क़ बाज़ी का। शग़ल मशग़ला, मसरूफ़ियत, ठीक है, किसी काम में मुनहमिक हो जाना, किसी काम में लगे रहना, इसका मतलब यही है। शग़ल बेहतर है यानी मशग़ला बेहतर है इश्क़ बाज़ी का, यानी इश्क़ का मशग़ला तमाम मशग़लों में बेहतर है। अब वो चाहे हकीकी इश्क़ हो चाहे मजाजी इश्क़ हो, चाहे आप दुनियावी महबूब से राब्ता कायम कर लें, राब्ता कर लें, चाहे महबूब हकीकी को यानी खुदा को अपने दिल में बसा लें, बेहतर ये है कि आप इश्क़ कीजिए। इसमें शायर का कहना है। फिर दूसरा शेर है, हर ज़बां पर है मिसल शाना मुदाम, ज़िक्र तुझ ज़ुल्फ़ की दराज़ी का। हर ज़बां पर है यानी हर एक की ज़बान पर है। यहाँ पर जो भी शख्स हमें दिखाई देता है, हमें मिलता है, हर एक की ज़बान पर एक ही चीज़ है। वो क्या बात है? एक ही ज़िक्र है। वो ज़िक्र क्या है? तुझ हर ज़बां पर है मिसले शाना मुदाम। मुदाम के माने मुसलसल, तसलसल के साथ, ठीक है। मिसले शाना मुदाम यानी शाने पर जो तेरी जुल्फ़ें हमेशा लगातार मुसलसल टिकी रहती हैं, उसका ज़िक्र है। और ये ज़िक्र है, ज़िक्र तुझ ज़ुल्फ़ की दराज़ी का, यानी तेरी ज़ुल्फ़ की दराज़ी का ज़िक्र है, यानी तेरी ज़ुल्फ़ों का ज़िक्र है, तेरी ज़ुल्फ़ें कितनी बड़ी हैं, कितनी लंबी हैं, इस बात का ज़िक्र है। यानी तेरी ज़ुल्फ़ों पर हर शख्स तेरी ज़ुल्फ़ों के बारे में, तेरी ज़ुल्फ़ों से मुतल्लिक़ बातें करता है। ये हर ज़बान पर, हर शख्स की ज़बान पर है। तीसरा शेर है कि आज तेरी भवान मस्जिद में होश खोया है हर नमाजी का। देखिए इसमें एक लफ्ज़ है भवां। भवां ये कदीम उर्दू है, जिसे आज हम भौं कहते हैं। तो देखा, आज तेरी भवां ने मस्जिद में, अब ये भौं और मस्जिद का क्या ताल्लुक़ है? होश खोया है हर नमाजी का, कैसे मस्जिद में तेरी भौं ने कैसे होश होश खो दिया नमाजी का? क्योंकि मस्जिद में जब कोई शख्स जिसने तेरी भौं देखी हैं और तेरे अबरू देखे हैं, तुझे देखा है, वो जब मस्जिद में जाता है, उसको मेहराब देखता है, तो मेहराब और भौं, मेहराब देखकर उसे अपने उसे अपने महबूब की याद आ जाती है, यानी तेरी भौं की याद आ जाती है। और जब तेरी भौं की याद आ, आ जाती है तो फिर नमाज कहाँ, फिर तो तू ही तू है, फिर वो कुछ और नहीं देखता है, सिर्फ यही देखता है, सिर्फ तुझे देखता है। और इससे क्या होता है कि उसका होश खो जाता है और नमाज का होश नहीं रहता है। होश खोया है हर नमाजी का, हर नमाजी का होश खो जाता है। यानी मस्जिद का मेहराब देखकर आशिक को या नमाजी को तेरी भौं की याद आ जाती है और इस हिसाब से, इस लिहाज से वो होश खो बैठता है और तेरी जानिब मुल्तफ़ित हो जाता है, तेरी याद में खो जाता है। फिर एक शेर है कि गर नहीं राज़ इश्क़ सूं आगाह। पहले पहली गज़ल में आया था कूं, कूं के माने को के होते हैं और ये सूं कदीम उर्दू है, इसके माने से के होते हैं। गर नहीं राज़ इश्क़ सूं आगाह, फ़ख्र बेजा है फ़ख्र राज़ी का। फ़ख्र राज़ी, राज़ी एक फ़िलासफ़र है जिसका ज़िक्र है यहाँ पर। वो कहता है कि बहुत से बड़े से बड़ा फ़िलासफ़र है, ठीक है, फ़ख्र करता है, इसका कोई मतलब नहीं कि वो फ़ख्र करता है, उसका फ़ख्र जो है और उसका घमंड, उसका गुरूर बेकार है, बिला वजह का है। क्यों? अगर कर नहीं राज़ इश्क़ सूं आगाह, अगर इश्क़ के राज़ से उसे वाक़फ़ियत नहीं है, उसे आगाही नहीं है, यानी यानी इश्क़ के राज़ को वो नहीं समझ लेता, नहीं पा लेता, तो उसका फ़ख्र बेवजह है, बिला वजह है। ठीक है। और इसमें एक नाम लिया है फ़ख्र राज़ी, राज़ी जो एक फ़िलासफ़र है, तो यहाँ तक कि राज़ी का जो फ़ख्र है उसको अपनी अगर फ़िलासफ़ी पर, अपने फ़लसफ़े पर अगर फ़ख्र है तो वो भी बिला वजह है, बेजा है, बेकार है, अगर वो इश्क़ से आगाही, इश्क़ से वाक़फ़ियत नहीं रखता है। फिर बिल्कुल आखिर में आ जाइए तो इसमें शायर कहता है कि ए वली सर वक़्त क्यों देखूँगा, वक्त आया है सरफराजी का। वली ख़ुद को मुखातिब करते हुए कहता है, यानी शायर ख़ुद को मुखातिब करता है, जैसा कि मैंने पहली गज़ल में आपको बताया था कि ये मक्ते का शेर है, जिस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करे, अपना नाम इस्तेमाल करे, उसे मक्ते का शेर कहते हैं। तो इसमें शायर कहता है, ए वली सर्व क़द क्यों देखूँगा, वक्त आया है सरफराजी का। सर्व, जिसको अंग्रेज़ी में साइप्रस कहते हैं, एक दरख्त होता है और जिसकी जो एक बहुत लंबा दरख्त होता है, आम तौर पर पहाड़ों पर पाया जाता है और जो जिसकी शाखें नीचे की तरफ झुकी हुई होती हैं, झालर नुमा होती हैं, झालर की तरह जिसकी शाखें झुकी हुई होती हैं और जिसमें फल नहीं लगता है, उसको कहते हैं। अगर आप साइप्रस डालेंगे, गूगल पर भी सर्च करेंगे या सर्व डालेंगे तो मेरे ख़्याल में आपको दिख जाएगा वो पेड़। तो वो कहता है, कदीम ज़माने से ही शोरा ने अपने महबूब की कामत बताने के लिए, कामत दराज़ी का ज़िक्र करने के लिए सर्व का इस्तेमाल किया है। तो कहता है कि ए वली सर्व क़द क्यों देखूँगा, वक्त आया है सरफराजी का। वो महबूब जो लंबा है और सर्व की तरह है, सर्व क़द क्यों देखूँगा। अब देखिए इसमें इस्तिआरे का इस्तेमाल किया गया है। इस्तिआरा क्या है? इस्तिआरा उस लफ्ज़ में होता है कि जब हम किसी चीज़ को उसके हकीकी माने के बजाय मजाज़ी माने में इस्तेमाल करते हैं। यानी मिसाल के तौर पर अगर मैं कहूँ कि एक शेर है आ, कि शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, रन एक तरफ चरख़ कोहन कांप रहा है। किस शेर की आमद है कि रन कांप रहा है, ये शेर कहा गया है, ठीक है, ये ये करबला की जानिब, करबला की जंग की जानिब इशारा है। तो किस शेर की आमद है, तो हज़रत हुसैन को शेर कहा गया यहाँ पर। किस शेर की आमद है, नाम नहीं लिया गया, बराह रास्त उसे ये कह दिया गया कि शेर है। या फिर आम तौर पर महबूब को तशबीह देते हैं, चांद से तशबीह देते हैं, उसके होठों से, होठों को गुलाब की पंखुड़ी से तशबीह देते हैं, तो ये तशबीह है। लेकिन जब कोई माँ कहती है ओह हो मेरा चांद आया है क्या, तो अपने बेटे का नाम नहीं लेती है, वो बराह रास्त अपने बेटे को चांद कहती है। उसकी खूबसूरती की वजह क्या है, तशबीह का ताल्लुक़ मौजूद है। आप देखें कि वो कहता है, माँ कहती है चांद आया है क्या, यानी वो अपने बेटे को चांद के जैसे खूबसूरत समझती है, लेकिन वो चांद जैसा नहीं कहती है, ख़ुद ही चांद कहती है।
तो इसका मतलब है इस्तिआरा है, अंग्रेज़ी में मेटाफर कहते हैं इसको। तो ये कहता है, ये यहाँ पर इस्तिआरा का इस्तेमाल हुआ है। शायर कहता है कि ए वली सर्व क़द को देखूँगा, वो महबूब जो लंबा है, सर्फ की तरह है जिसका कद, उसको मैं देखूँगा। वक्त आया है सरफराजी का, अब मेरी सरफराजी का यानी मेरी बुलंदी का और मुझे फ़ख्र करने का वक्त आ गया है। क्यों? क्योंकि आज मैं अपने महबूब को देखूँगा। उम्मीद है कि आपको लुत्फ़ आया होगा। और वली से मुतल्लिक़ ये दो गज़लें जिनकी मुख्तसर वजाहत मैंने की है, ये आपके लिए काफ़ी होंगी। और इसके बाद वाली क्लास में हम इंशाअल्लाह दूसरे शायर के बारे में जो आपके निसाब का हिस्सा है बातें करेंगे और उसकी गज़ल को, उस शायर की गज़ल गोई के बारे में और उसके जो, उसकी जो गज़लें आपके निसाब का हिस्सा हैं उस पर हम गुफ्तगू करेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।